Hi friends, welcome back to my YouTube channel Techiebeez. तो दोस्तों, आज फाइनली आपकी बहुत डिमांड पे मैं आपके लिए सेल से पहले ही best projectors 2023 का काउंटडाउन लेकर आई हूं, ताकि आप अपने बजट के अकॉर्डिंग best projector सेलेक्ट कर सकें। इस काउंटडाउन को करने के लिए मैंने ऑलमोस्ट सभी अच्छे projectors को एक दूसरे के साथ बारीकी से कंपेयर करके देखा है और फिर ही हर कैटेगरी में टॉप प्रोजेक्टर को सेलेक्ट किया है। आप लोग बार-बार कई महीनों से मुझसे पूछते चले आ रहे थे कि ये बेस्ट है या फिर वो बेस्ट है, लेकिन इसका जवाब देना तभी पॉसिबल है जब मैं इन सब projectors को एक साथ साइड बाय साइड रखकर चला कर देखूं। और क्योंकि मैं सिर्फ अच्छे projectors का ही रिव्यू करती हूं, इसलिए अकेले देखने में वो सभी अच्छे लगते हैं। जो projectors डिसऑनेस्ट क्लेम के साथ आते हैं या फिर अच्छे नहीं होते हैं, उन्हें मैं टेस्टिंग के बाद ही लौटा देती हूँ। और अगर कोई प्रोजेक्टर मीडियोकर परफॉर्मेंस देता है तो मैं उसका रिव्यू तो कर देती हूँ, लेकिन रिव्यू में आपको उसकी कमियों के बारे में भी बता देती हूँ। अगर मेरा कोई रेगुलर व्यूअर वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ध्यान से देख लेगा तो उसे उस प्रोडक्ट की कमियों के बारे में भी पता चल जाएगा, क्योंकि मैं हर प्रोडक्ट की कमियां बताती ज़रूर हूँ। रही कमेंट्स की बात, तो मैं हर कमेंट का जवाब देने की पूरी कोशिश करती हूँ, लेकिन अगर कभी आपको आपके किसी कमेंट का जवाब नहीं मिल रहा तो आप मुझे मेरे ईमेल पे भी लिख सकते हैं। लेकिन याद रखिए कि लंबी मेल्स पढ़ने का मेरे पास टाइम नहीं होता है, क्योंकि हमारे रिसोर्सेज लिमिटेड हैं और टीम भी बहुत छोटी है। बड़ी टीम खड़ी करने के लिए बहुत पैसे चाहिए होते हैं, जो सिर्फ स्पॉन्सर्ड कंटेंट्स प्ले करके और आपको अंधेरे में रखकर ही कमाए जा सकते हैं, जो मैं नहीं करती हूँ। और क्योंकि मैं ही आपके सवालों का जवाब देती हूँ, किसी और को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ट्रांसफ़र नहीं करती हूँ, इसलिए इतने सवालों का जवाब देना कई बार पॉसिबल नहीं हो पाता है। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि कोशिश करिए कि मेल में भी सिर्फ एक लाइन का ही क्वेश्चन पूछिए जिसका एक लाइन में जवाब दिया जा सके। मुझे जब भी टाइम मिलेगा मैं आपको जवाब ज़रूर दूंगी। इस काउंटडाउन वीडियो को बनाने के लिए हमने बहुत महीनों से मेहनत करनी शुरू कर दी थी। नए projectors लगातार आते गए और जिनका परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं था वो एलिमिनेट होते रहे। हर कैटेगरी में best projector चूज करने के लिए हमने उन projectors को भी इंक्लूड किया जिनका मैंने रिव्यू भी नहीं किया है। और यहाँ मैं आपको एक इंफॉर्मेशन ये देना चाहूँगी कि मार्केट में लिमिटेड मॉडल्स ही अवेलेबल हैं। सारी ही कंपनीज चाइना की इन्हीं फैक्ट्री से projectors लाकर या तो सेम मॉडल्स को डिफरेंट कलर्स में बेच रही हैं या फिर वो इन projectors को डिफरेंट बॉडीज में बनवा कर ला रही हैं ताकि वो इन्हें डिफरेंट projectors बताकर हाई प्राइस में बेच सकें।
तो इस काउंटडाउन में सेम प्रोजेक्टर के बारे में मैं अलग से नहीं बताऊंगी, सिर्फ उनको इंक्लूड करूंगी जिनका प्राइस रीजनेबल है और जिनकी आफ्टर सेल सर्विसेज रिलायबल हैं। इन सभी top projectors की बेस्ट परचेज लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप इन्हें वहां से परचेज कर सकते हैं। जो projectors इस काउंटडाउन के टॉप रैंक पे नहीं पहुंच पाए हैं वो अच्छे नहीं हैं, ये समझना गलत होगा। मैंने जिन भी projectors का रिव्यू किया है वो सब काफी अच्छे हैं और बिल्कुल वैसे ही हैं जैसा कि मैंने उनके रिव्यू में बताया है। लेकिन हर प्रोजेक्टर को टॉप पे नहीं रखा जा सकता है, टॉप पे एक दो projectors ही आ सकते हैं। रेस्ट अश्योर्ड कि जो projectors इस काउंटडाउन में टॉप रैंक्स पे हैं वो इस समय के best projector हैं, जिन्हें इनकी कैटेगरी का कोई दूसरा प्रोजेक्टर बीट नहीं कर सकता है। तो चलिए अब ये वीडियो अंडर 10K के प्रोजेक्टर से स्टार्ट करते हैं। इस कैटेगरी के सारे projectors को कंपेयर करने के बाद टॉप पे आता है wzatco yuva projector, जो ना केवल अंडर 10 के projectors में बल्कि अंडर 15 के projectors में भी टॉप पे आता है। ये इस कैटेगरी का brightest native full HD projector है, जिसकी पिक्चर क्वालिटी अपने प्राइस के हिसाब से एक्सेलेंट है। ये एक बेसिक प्रोजेक्टर है जिसका कलर रिप्रोडक्शन और मोशन हैंडलिंग कैपेसिटी भी बहुत बढ़िया है। अंडर 20 के projectors में टॉप पे है Borsso Crystal, जो रिसेंटली रिलीज हुआ था। ये अंडर 20 का ब्राइटेस्ट प्रोजेक्टर है। इसका कलर रिप्रोडक्शन बहुत वाइब्रेंट है, जिससे इसकी पिक्चर क्वालिटी बहुत ही अट्रैक्टिव लगती है। इस प्रोजेक्टर पे 4D कीस्टोन करेक्शन के साथ MI स्टिक के थ्रू 4K HDR सपोर्ट भी मिलता है और अभी तक के बजट projectors में USB पोर्ट के थ्रू इसका 4K HDR परफॉर्मेंस बेस्ट है, जहां अच्छी ब्राइटनेस के साथ आपको इस पे विविड कलर्स देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा ये एक एंड्रॉयड प्रोजेक्टर है जिसमें आप गेमिंग भी स्मूथली कर सकते हैं। अंडर 25K के projectors में टॉप रैंक पे आता है borsso BS28 projector. ये अंडर 25K का ब्राइटेस्ट प्रोजेक्टर है जिसमें आपको बहुत बढ़िया कलर रिप्रोडक्शन देखने को मिलेगा। ये एक एंड्रॉयड प्रोजेक्टर है जिसमें आपको अच्छी मोशन कंट्रोलिंग कैपेबिलिटी के साथ डिजिटल फोकस और 4D कीस्टोन करेक्शन भी मिलता है। अब आते हैं अंडर 30 के projectors पे। तो इस कैटेगरी में चार projectors हैं और चारों का परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है, लेकिन टॉप पे दो projectors आते हैं। एक है Wanbo x5 projector और दूसरा है Borsso BS30 Pro Plus. Borsso BS30 Pro इस कैटेगरी का ब्राइटेस्ट प्रोजेक्टर है जिसकी पिक्चर क्वालिटी बहुत बढ़िया है, मोशन हैंडलिंग कैपेसिटी एक्सेलेंट है और इसमें HDMI ARC का सपोर्ट भी दिया गया है। लेकिन Wanbo x5 का कलर रिप्रोडक्शन और कलर एक्यूरेसी एक्सेलेंट है, जो अपने परफॉर्मेंस से सिनेमा हॉल को सीधे आपके घर ले आती है। Wanbo x5 में बहुत अच्छी डिटेल क्लैरिटी भी मिलती है और इसकी ओवरऑल पिक्चर क्वालिटी बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव है।
ऐसे तो मैंने आपको इन दोनों की पिक्चर क्वालिटी दिखा दी है और इनके स्पेशल फीचर्स के बारे में भी बता दिया है। आप इनमें से अपने लिए जो भी प्रोजेक्टर सेलेक्ट करना चाहें वो खरीद सकते हैं, लेकिन अंडर थर्टी के की कैटेगरी में Wanbo x5 मेरी पर्सनल चॉइस बनता है और मैं उसको ही टॉप रैंक दूंगी। अब बात करते हैं अंडर थर्टी फाइव के के projectors की, जो बजट कैटेगरी की हाईएस्ट कैटेगरी है। इसके ऊपर भी बहुत सारे projectors बिक रहे हैं, लेकिन वो या तो इन्हीं projectors के बदले हुए अवतार हैं या फिर वो उस हाई प्राइस पे बिकने का डिजर्व ही नहीं करते हैं, क्योंकि उनका परफॉर्मेंस इन सारे projectors जिनको मैंने इंक्लूड किया है उनसे पिक्चर क्वालिटी में इंफीरियर हैं। अंडर थर्टी फाइव के में फिर दो projectors टॉप पे आते हैं, एक है borsso Ultima और दूसरा है wzatco A1 projector। दोनों ही projectors की पिक्चर क्वालिटी बजट कैटेगरी में अल्टीमेट है, जिन्हें इनसे कम प्राइस में मिल रहा कोई भी दूसरा प्रोजेक्टर ब्राइटनेस और पिक्चर क्वालिटी में बीट नहीं कर सकता है। दोनों projectors में आपको HDMI ARC मिल जाती है। इन दोनों projectors की पिक्चर क्वालिटी आपके सामने है, आपको इनमें से जो भी ज़्यादा अच्छा लगे आप उसे ले सकते हैं। बजट कैटेगरी में इन दोनों प्रोजेक्टर से बेटर पिक्चर क्वालिटी आपको किसी भी दूसरे प्रोजेक्टर में नहीं मिलेगी, चाहे वो 50K का ही क्यों ना मिल रहा हो। रही पोर्टेबल projectors की बात, तो वो एक डिफरेंट पर्पस सर्व करते हैं जो है पोर्टेबिलिटी। लेकिन पोर्टेबल projectors की ब्राइटनेस को आप बड़े projectors के साथ कंपेयर नहीं कर सकते हैं। पोर्टेबल projectors में आपको सबसे अच्छी ब्राइटनेस wzatco CE में मिलती है और Wanbo TT में आपको सर्टिफाइड डॉल्बी डिजिटल और HDMI ARC के साथ एक्सेलेंट कलर रिप्रोडक्शन मिलता है। तो अगर आप पोर्टेबल projectors देख रहे हैं तो इन दोनों में से कोई भी प्रोजेक्टर चूज कर सकते हैं। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and stay safe.